देहे शिवाबर मोहे इहे शुब कर्मन ते कब हुना तरूं ना डरूं और सोई जब जैल रूं निश्चे करे अपनी जीत करूं और सिख हूं अपने ही मन को ए लालच होगन ताउं उचरूं जब आब की ओद नदान बने अत ही रण में तब जूज मरूं गुरू गोबन सिंग महाराज ने मनुक्ता दे उत्ते ए वक्षश कीती के लुका नो एक सबैमान वाला अन्ख वाला अजादी वाला जीवन जयाओन दी जाँच सखाई है गुरू गोबन सिंग महाराज जी दा परकाश पटने विखे होया जदों गुरू महाराज दा परकाश होया ताउं एक फकीर सैयद पीखन शानूं गुरू परकाश दी जानकारे मिली ता ओ त्रंत पटने वालनू चल पे फकीर नू पता सी के सबनू एक सांजेपा इचारे विच प्रोण वाले गुरू गोबन सिंग सहेव दा देवी परकाश हो चुक है ओ इस ताथनू लोका दे सामने जाहर करना चौंदे सी फकीर ने बालक गोबिंद राये दे सामने दो कुझियां रखियां ताँके लोका नू एपता लग्ये के पांथदे बाले निल्ले वाले बाज्यां वाले गुरू गोबन सिंग महराज सब दे सांजे गुरू ने ता रम दे तोरते जेकरसी दुनिया पर दे ता रमांदी बर्गबंड करिये ता मुख तोरते दो तरांदे ता रम दो तरांदे ता रमांदे प्रवार साडे सामने आँँदे ने एक पासे सामीत अर्म ने सामीत अर्म दी परतिनेत्ता उसमें जदों पीखनशा जी बालक गोवंद राय दे कुल पहुंचे उना दे नजर दे विच मुसलिम पा इचारा सी दूसरे पासे दखनी एशिया दे ता र्मा दे विच्चों हिंदू सबे ता दे ता रम पीखनशा ने दो कुज़ियां इस करके रखियां सी के ओ लुका दे सामने दसना चौनदे सी के बालक गोवंद राय हिंदूवां दा पाखला एगा जा मुसलमान ना दा प्रांटू बा पुझियां दे उत्ते रख देते ए इस पासे वल अशारा सी के गुरु गोवन सिंग महराज सब दे सांजे ने ओना देली तर्मिक बंडांदा तर्मिक बितकरेंदा जा तर्म गतारते लोकान ये पहचाना नालू गुरु गोवन सिंग महराज ने सारी दुनिया नू एक पाइचारे दे विच जोड़ना सी ते गुरु गोवन सिंग महराज पटने तो अनांदपूर सहेब पहुंच आंदे नहीं जोड़न गुरु गोवन सिंग महराज दी उमर नौ साल दी सी ता कश्मीरी पंड़तां दा एक जथा गुरु तेग बहादर सहेब नू ननांदपूर सहेब होंदा है पंड़त ये फ्राद लेके आए के और्गजेब दी सरकार दे सुबेदार उनना नो तंग प्रेशान कर देने तर्म बदली देली कह रहेने ते जदों गुरु तेग बहादर सहेब फ्रेदी पंड़तां दी गाला सोन रहे सी ता उस समय बालक गोबंदर आए उनना दे कोल दी लंगे ते बालक ने पिता जी नू पुच्छया के ए लोक किस का आरज दे ले आए ने ता गुरु तेग बहादर सहीव ने किया के इना दे तर्म ते पीड़ पही है इना दे तर्म नू खत्र है ते इना दा तर्म ता बाच सकदा है जे कर कोई महापुर्ष अपनी शहादत देन देली अगे आवे ता गुरु गोबिंद सिंग महाराज ने उसे समय किहा के पिता जी तो अड़ेतों बड़ा जोग महापुर्ष होर कौन हो सकदा है ते बालक गोबिंद राए गुरु पिता दे तो मिशन से उनू सामझ दे सी ते इस तों पिच्छों गुरु ते एक भादर सहेब दिली चांदने चौक देखे शिहीद होए गुरु महाराज दे शहादतों पिच्छों गुरु गोबिंद सिंग महाराज ने सिख पंथ दे बांग डोर संबाली ते गुरु गोबिंद सिंग महाराज ने जित्थे बाखवाख पशामा सिखियां आस्तर शास्तर देवे आस सिखे ते अपने सिखानू साहेत तारम अते जुद नेतिक कलादे विच नपुन कीता ते गुरु गोबिंद सिंग महाराज नो नाहन दे राजे मेदनी प्रकास दे सद्धे ते नाहन बलाया गया ते गुरु साम नाहन पहुंचे अलाके विच गुरु जी जामना कनारे जान दे सी ए जगा गुरु महाराज नो बहुत रमनीक लगी इस जगा ते गुरु मारादे को उड़ेदा पैर अटकेया तक गुरु जी ने इस जगा नू अपने ठहर बना लेया ते इस दा नाम पॉंटा सहेव रख्या ते पॉंटा सहेव इखे गुरु सहेव बखवख अपने कार्जाने विच लग्ये रेंदे सी इस्ते ही गुरु मारादे कवी कवतामा सनोंदे ते गुरु माराज बाणी सिमरन अते जुद्ध कलादे वे आस भी नलो नाल करदे रेंदे सन ते गुरु माराज ने जिस तरह से अरदास कर देंदे पिर थम पॉंटी सिमर के गुरु नान का लईते आए ते पॉंटी नो एक नमे अर्थां दे विच पेश कीता बशाल अर्थ देते कि ए पॉंटी सवदी सिर्जिक है इस करके गुरु माराज जी इसनो नमश्कार कर द ने ते एदी नमशकार इस रूप दे विच भी उनना ने किया के नमशकार सिरी खड़क को करो सुंखित चित लाए पूर्ण करे गरंथ एहे तुम में करो सहाए गुरु गोगन सिंग महराज दा उस समय पंगाणी विखे जुद्ध होया गड़वाल दे राजे फते चंद अते बिलासपुर दे राजे पीम चंद दी हैं फौजा ने पॉंटे उत्ते चड़ाई कीती ता गुरु माराज ने पॉंटे तो गयरां किलोमिटर दी भित थे पं आने दी जगा चुणी जित्थे गुरु जी ने इना निया फौजां दा मकावला कीता पहली जंग विच दो फौजां दा मकावला एक पासे पाड़े दे फौजी दूजे पासे गुरु गोबन सिंग जी नू प्रेम कारनवाडे सिख इस जंग दे विच गुरु गोबन सि गुरु गोवन सिंग महाराजी दे तीरां दा उन्ना दी जुद्ध कला दा दुश्मन दियां फोजां मकावला ना कर सकीयां ते एप गानी दा जुद्ध गुरु गोवन सिंग महाराजी ने फते किता इस फतेतों उपरांत गुरु गोवन सिंग महाराजी ने सोडा सोनड निमेदी विसाखे नू एक बिलकुल विलक्षण न्यारा पंथ खालसा साजिया खालसा पंथ दी सिर्जना दी नी पामे गुरु गोवन सिंग तो पहला पहले पाशा गुरु नानक पाशा ने रख देती सी गुरु नानक साहिब ने अपनी बानी रही वी एस संदेश देता है कि जोतों प्रेम खेलन का चाओ सिर्तार तली गली मुरी आओ इत मारग पैरतरी जै सिर्दी जै कार्णा की जै गुरु गोवन सिंग महरायने वसाखी दे मौके एक बशाल अकट कारने लई दूर दराडे सिखानू अचेचे तोरते सनेहे पे जे जित्ते वे गुरु दे सिख रेंदे सन ओ हम हमा के गुरु जी दे संदेश दे मतावक 1699 वसाखी दे वाले दिन अनांदपूर सहे पहुंचे अनांदपूर सहे विखे एक बहुत वशाल अकट होया इस अकट दे विच गुरु गोवन सिंग महरायने सिखा बासों पांज सिरांदी मंग कीती बारी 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 पांज सिंग गुरु जी अगे पेश होये तर्म देव देयार थी त्या तर्मनू मन्दन वाले जान देने के तर्म अपने आप दे विच समर्पन है ते गुरु गोवन सिंग महराज दे शिखा ने गुरु अगे अपने आपनू समर्पत कीता गुरु जी ने पंज प्यार्यां दी चोन कीती ते ए चोन करन प्रंथ गुरु गोविन सिंग महाराज आप उन्ना पंजा दे सामने पेश हो है ते उन्ना पंजा पासों जेना नू गुरु गोविन सिंग महाराज ने पंज प्यार्यां नू अमर्त शकाया पंज ककारां दी ब बक्षिश कीती फिर उन्ना पंजाब पासों गुरु गोविन सिंग महाराज ने आप अमर्त शक्या अमर्त शाक के सिखी दा जो सिदातक अदार गुरु नानक पाशा ने जिता है कि गुरु अते सिख दे विच पेद नहीं है जिस्तरा प्राणिया पूर्बलिया जिनिया प् अमप्रा चल दी सी प्रांतु गुरु नानक पाशा ने अपने अंगद गुरु अंगद देवजी नू गुरु गद्दी दी वक्षिश करके ए गल जहर कर दिती सी के सिख गुरु रूप होके अपनी गुरु आईनू अग्ये तोरेगा ते ओसे तरा गुरु गोविन महराय ने खाल सा पांत दी सिर्जिना करके पंजाबासों अमर्द शाके ते पांत नू जिते सिर्जिया ओते पांत दे पासों ही आप ओसे पांत नू परमेशर दा रूप दिता है ते खाल सा जो एक न्यारा है खाल से दे नालिक जे असी खाल से दे शावदे का अर्थ तो इदे अर्थे बन देने कि ओ खाल सा जिस्दा गूरु दे नाल सिद्धा सबन्द है ते खाल से दी सिर्जना दुनिया पर दे इनकलाब्बाँ दे नालों दुनिया पर दिया करांतियां दे नालों एक बलक्खन गरंति है जिते बार्शान दे वार्शा जिते शाहन शाह जिते नीले दे सवार गुरु गोबिन सिंग महाराय ने अपनी पात्षाही अपने सिखां पाव खाल से नो बक्षिश कीती और खाल से दे नाल सिद्धा स्वन्द कैम कीता ते गुरु गोबिन सिंग जी दी ए सिरजना इस करके भी बलक्षण है के गुरु गोबिन सिंग महाराय ने खाल साव अपनी जात अपनी कुल ज़क अपनीया पूर्बलीयाँ जडियाँ हद बन्दीयाँ ज़कर सिद्धान जडियाँ मनुक्षी मोरा लगीयाँ सी उनना दे आड़ों एक बलक्षण मोहोर मुनुखद उते लगी ओमोर सी खाल से दी तो इसे करके गुरु गोवन सिंग जी ने एक नमा नारा देता वाहिगरु जी का खाल सा वाहिगरु जी की फते जदों असी वाहिगरु जी का खाल सा वाहिगरु जी की फते दे अर्थ साम जांगे त दुनिया पर दे तर्मा दे नालों दुनिया पर दे सदांतां दे नालों एक वलक्खन सदांता है वाहे गुरू पाव ओ वाहे जड़ा सानों एक वंडरस हैपिनस देन वाला गुरू है ते ओ गुरू शवद है ते शब्द गुरूदा से आता चेड़ा गुरू नान का पाशानने दिता ते वाहिग गुरू दे जजशनNow एक शब्दनू गुरू चेड़ा सड़ा सब्दा सेर्जिक है मन दे हुए गुरू मारा ने किया कि ए गुरूदा साजिया खालसा है ते गुरू दे म्साध्ञ जे खालसे दे किसे भी लह्र दे विच किसे भी मदाने जंग दे विच ता ओजित किसे व्यक्ति वशेष देनी होएगी ओजित ओप्राव्ति हुआ ही गुरू दे जे क्योंकि सब कुछ करनवाड़ा सब दा सिर्जिक ओही अकालपुर्ख सचे पाशा है ते गुरु गोवन सिंग माराय ने अपने एस फते दे जेकारे दे नाल मुनुख नो मुनुखी बंडियां तो नाकेबल उपर कीता बलके मुनुख नो एक नमे किसम दा जीवन जयाउन दासदा आता है खालसे दी सिर्जना देस दा आतनू सर्बलो ग्रंथ विच इस तरह पेश कीता गया है खालसा मेरो रूप है खास खालसे में हों करो नमास खालसा मेरो मुख है अंग खालसे के हों बस्त सा दरसंग खालसा मेरो इस्ट सहर्द खालसा मेरो कैहत विर्द खालसा मेरो पुछरुपाद खालसा मेरे सुख पहरलाद खालसा मेरो मित्र सखाई खालसा मात पिता सुख दाई खालसा मेरी सुबबा सील खालसा बंद सखा सद डील खालसा मेरी जात वर पात खालसे सो मुख्यों उत्पात खालसा मेरो पपनपंडार खालसे कर मेरो सदकार खालसा मेरो सजन परवार खालसा मेरो करतवदार खालसा मेरो पिंडपरान खालसा मेरी जान की जान गुरु गोविन सिंग महराज ने खालसे नो अपनी जानतों भी उपर मन्या केवल मन्या ही नहीं इसे करके यसी गुरु गोबिन सिंग महाराज नो सरवांस दाननी कहने हैं खालसे ले, खालसे दे मिशन दे ले गुरु महाराज दे चारो सहवजाद दे शिहीद हुंदे ने बड़े सहवजादे चमकावर दी गड़ी इजे विच्चों गुरु गोबन सिंग महाराज ने आप जांगदे ले त्यार करके पेजी इसे तरह छोटे सहवजादे सरहांदविखे दवारां वेचे चिनेंगे जदो गुरु गोबन सिंग महाराज ने एक ख़बर मिल दी है कि उन्ना दे चारव पुत्तर शिहीद होगे ता गुरु गोबन सिंग महाराज ने एक अलक ही कि जेकर मेरे पुत्तर शिहीद भी होगे ने फिर भी खालसा जिन्दा है गुरु गोविन सिंग महाराज ने खालसे नो अपना मिशन बनाया ते गुरु महाराज दा साजया खालसा आज दुनिया पर दे विच अपने पर्चम लहरा रहा है खालसे दे नाली गुरु गोविन सिंग महाराज ने एवी सिखानो नदेड साहे विखे अदेश देता गुरू, ग्रंथ, ते गुरू खालसे दा एक नवेकला सदा आंत है, जिदे वस्यम नुख दे नाळों 5,4 उपर है, पाई चारा पाव खालसा खालसे दे एस दा आंत दुनिया पार दे मनुक्खी अजादी दे मनुक्ख दी बलखणता दे मनुक्ख दी ब्राबरता दे इस दांता दे नाड़ों सबतों बलखण है जिस तरह आपा शुरू दे विचे गल कीती सी के पिखनशा दे बलो रखियां दोना कुजीयां दे गुरुमाराई ने अपने कोमल हाथ ठकाए सी इसे तरह खाल सा बाण दे ले एक जुरूरी नहीं है के किसने किस तरम दे विचे जात दे विचे जा किस आलाके तो जनम ले हार अलाके दा हारता रम दा हार जात दा मनुख खाल से दे सता अंतानों प्रवान बन के खाल सा बन सकता है और खाल से दी सर्जिना करके गुरु गोविन सिंग महराई ने लुकानों एक नमे किसम दा जीवन जयोन दा नाके विचे बलके अपने जीवन दे विचे ए जयों क दखाया के खालशाई जीवन किस तरह दा हुंदा है तो गुरुगुमान सिंह महराजि दे प्रकाश पुर्बद नूँ बनाओ दे आ, गुरु महराज दे सदा अंता नूँ समझीे, तो जदों भी मनुकता दे उते, जज सिखा दे उते पीड़ पैंदी है, तो सिख कल्गिया प्रकाश दिहाड़े दे इसमे असी गुरु माराई दे असी स्प्राव्द करिया गुरु माराज साड़े सावदे अंग सांग सहाई होण सावनों चर्दे कला वक्षन असी गुरु गोबिन सिंग माराज बलों दस से मार्गते चलके अपना जीवन सफल बना सकिये एहो सानों गुरु माराज अर्दास बेंती करने चाहिए दिया है इन्य बेंतियां प्रवान करो वाहे गुरु जी का खालसा वाहे गुरु जी की फते ए वीडियो दानों किस तरह दी लगई कुमेंट दे राही साधे नाल आपने विचार जुरूर सांजे करो ते इस चैनल नों सब्सक्राइब भी जुरूर करो जेकर तुसी ए चैनल सब्सक्राइब करोगे ता सानों बहुत अच्छा लग्येगा तानवाल